We discussed कि डाइवर्सिफिकेशन से, यानी कि अगर हम हमारी इन्वेस्टमेंट को एक तरह की फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में या एक तरह की प्रोडक्ट में करने की बजाय किसी एक प्रोडक्ट में या किसी एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में अपने सारे के सारे पैसे इन्वेस्ट करने की बजाय अगर हम मुख्तलिफ फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट को करेंगे तो उससे हमारी जो रिस्क है वो कम हो जाती है। लेकिन sometimes we do get expose to the risks जो कि डाइवर्सिफिकेशन से भी हम उनको कंट्रोल नहीं कर सकते या उनको कम नहीं कर सकते। इस तरह के रिस्क को हम नॉन डाइवर्सिफाइबल रिस्क कहते हैं। तो नॉन डाइवर्सिफाइबल रिस्क वो होते हैं जिनको डाइवर्सिफिकेशन से या मुख्तलिफ़ तरह की एसेट्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के बावजूद भी कंट्रोल या कट डाउन ना किया जा सके। सो इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि जब हम भी जब भी हम कोई तरह की इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि what are the possible non diversifiable risks, उनको हम उनको हमें अंदाज़ा लगाना चाहिए। और अगर हमारे किसी एक सर्टन टाइप ऑफ इन्वेस्टमेंट के साथ बहुत ज़्यादा non diversifiable risks linked up हैं, अटैच्ड हैं, एसोसिएटेड हैं, तो फिर हमें अवॉइड करना चाहिए उस किस्म की इन्वेस्टमेंट में पैसे उस तरह की फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्टमेंट करने से। तो हम अपने आप को इस तरह से अपने आप को रिस्क के एक्सपोजर से बचा सकते हैं। तो नॉन डाइवर्सिफाइबल रिस्क कौन सी होती हैं? There could be a number of economic factors जो कि आप डाइवर्सिफिकेशन की वजह से उनके नुकसान से बच नहीं सकते। जैसे फॉर एग्जांपल किसी भी मुल्क के ऊपर बैरूनी जो डेवलप कंट्रीज़ होती हैं वो सैंक्शंस लगा देती हैं, वो बोलती हैं इनो इनके साथ में हम ट्रेड नहीं करेंगे, तो अगले पाँच साल के लिए या दस साल के लिए इनके साथ हम कोई किसी किस्म का ट्रेड नहीं करेंगे, इनको कोई लोन नहीं देंगे, इनको कोई इमदाद नहीं देंगे, इनके बच्चों को स्कॉलरशिप्स नहीं मिलेंगे, या इनमें हम जाके इन मुल्कों में हम जाके इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे। तो ऐसे केस सिचुएशन में क्या होगा, उस पर्टिकुलर मुल्क के मुआशी हालात ख़राब हो जाएंगे। अब अगर आप उस किस्म उस किस्म के मुल्क में रहते हैं या उस किस्म के मुल्क में आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे डाइवर्सिफिकेशन आपको बचा नहीं सकती, तो उसके इकोनॉमिक फैक्टर्स आपको झेलने पड़ेंगे और जिसकी वजह से आपको वो आपको नुकसान हो सकता है, उसके चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। तो there are these various types of risks that are non diversifiable. इसी तरह से there could be some natural calamities या कोई भी हालात हो सकते हैं, नेचुरल डिज़ास्टर्स हो सकते हैं जिनकी वजह से नुकसान हो गया, या जैसे कोविड आ गया। तो अगर हम अभी कह रहे थे कि एक से ज़्यादा प्रोडक्ट्स में इन्वेस्टमेंट करने से हम हमारी रिस्क के एक्सपोजर को कर्टेल कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं। लेकिन जब कोविड आया तो it was it is a pandemic जिसने पूरी की पूरी दुनिया को इन्फ्लुएंस किया। तो जब पूरी की पूरी दुनिया को इन्फ्लुएंस किया तो आपके पास कोई सेफ़ ऑप्शन, कोई सेफ़ अल्टरनेटिव, कोई सेफ़ प्रोडक्ट कैटेगरी नहीं है कि आप यहाँ से पैसे निकाल के फ़लाँ मुल्क में इन्वेस्ट कर लें या यहाँ वाली इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट कैटेगरी में से निकाल के फ़लाँ वाली में डाल देंगे तो आपके, या मल्टीपल ऑप्शंस में डाल देंगे तो आपके जो नुकसान है उससे आप बच सकते हैं। तो in this kind of a situation कि एक पैंडेमिक आ गया है या कोई नेचुरल डिज़ास्टर आ गई है, से आप अपने डाइवर्सिफाई करेंगे भी तो आप अपने रिस्क के एक्सपोजर को कम कम नहीं कर सकते। तो इसलिए हमें अंदाज़ा लगाना होता है कि आप जब कोई भी स्टॉक्स बाय करें या इन्वेस्टमेंट करें तो उसमें कोई नॉन डाइवर्सिफाइबल रिस्क हैं, कौन कौन से हैं और उनकी नौइयत क्या है। नाउ जब हम नॉन डाइवर्सिफाइबल रिस्क की बात करते हैं तो वो आपके कंट्रोल में नहीं है। इकोनॉमिक डाउनटर्न या रिसेशन ये भी एक अहम फैक्टर है जो कि नॉन डाइवर्सिफाइबल रिस्क की कैटेगरी में फॉल करता है और उससे आपके स्टॉक्स इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो वो तमाम फैक्टर्स जो कि नॉन डाइवर्सिफाइबल हैं या आपके अख्तियार में नहीं है, उनको कट डाउन करना, ऐसे रिस्क को कलेक्टिवली हम मार्केट रिस्क बोलते हैं। So we have to assess whenever we have to invest, we have to assess के what are the associated market risk, उनकी नियत नौयत क्या है, वो कौन कौन से हैं, वो किस तरह से हमारे बिजनेस को इफ़ेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ ही में देर आर सर्टन रिस्क जो कि आपकी पर्टिकुलर जिस फर्म में या फर्म के फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में या स्टॉक्स के अंदर आप किसी एंटिटी की ऑर्गेनाइजेशन के स्टॉक्स में आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, there could be a number of risks जो कि उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड होते हैं, तो उनको हम फर्म स्पेसिफिक रिस्क बोलते हैं। जैसे उनके जो भी मैनेजमेंट डिसीजन होंगे वो इन्फ्लुएंस करेंगे कि उनका एक्सपेक्टेड पे ऑफ क्या होगा, उनका लॉसेस क्या होंगे, उनके आपस में झगड़े चल रहे हैं या उन्होंने कोई प्लांट नया इन्वेस्ट करके एक्सपैंड किया था वो कोलैप्स कर गया है, बना नहीं है, या उसके ऊपर सरकार ने कोई उसके ऊपर कोई रूल्स बना, कोई पॉलिसी लगा दी या कोई कोर्ट का केस आ गया है और उन्होंने बोला कि आपने ये फ़लाँ जगह पे जो बिल्डिंग बनाई है वो गलत बनाई थी या उसके पास आपने लाइसेंस नहीं लिया, या there could be hundred and ten factors. तो if it is related to a certain organization तो it would be firm specific risk and that is also to be considered when you are going to do your risk assessment. तो आपने उसके अंदर अपने फर्म स्पेसिफिक रिस्क को और अपने मार्केट रिस्क को कंसिडर करना होता है। इसी से रिलेटेड एक और बहुत अहम कॉन्सेप्ट है, that is called the concept of international diversification. आपको लग रहा है कि अगर आप जिस कंट्री में ऑलरेडी डिफरेंट तरह के फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में इन्वेस्ट कर रहे हो, वहाँ उसमें इकोनॉमिक डाउनटर्न चल रहा है। इकोनॉमिक डाउनटर्न का मतलब होता है कि things are moving towards recession, वहाँ पे जो रेट ऑफ रिटर्न है और जो भी डिफरेंट तरह की पॉलिसीज़ हैं हुकूमत की, वो साजगार नहीं है इन्वेस्टमेंट के लिए, या वहाँ फाइनेंशियल क्रंच है, इस तरह की कोई भी मसाइल आ रहे हैं, तो आप हो सकता है कि देर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि आपने डाइवर्सिफाई करने के लिए सिर्फ आप उसी लोकल मार्केट के फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के को कंसिडर मत करें। You have an an opportunity to diversify at international level. उसका क्या मतलब है कि आप किसी और मुल्कों में जाके कोई और इंटरनेशनल मार्केट में चले जाएं या कोई और मुल्क में जाके आप इन्वेस्टमेंट करें। इसका मतलब है कि आप इंटरनेशनल लेवल के ऊपर डाइवर्सिफिकेशन के प्रिंसिपल को अप्लाई कर रहे हैं। और इसी सिलसिले में हम देखते हैं कि हमारा लोकल ब्रांड तो नहीं है मैकडोनल्ड्स या केएफसी या पिज़्ज़ा हट, लेकिन हमें इस तरह के बहुत से कंपनीज यहाँ ऑपरेट करते हुए देखने को मिल रहे हैं जो कि एक मुल्क में ही सिर्फ बिज़नेस की बजाय बहुत से मुल्कों में ऑपरेट कर रहे होते हैं। और वहाँ उसका मकसद यही होता है कि अगर एक मुल्क के हालात साजगार नहीं हैं, उधर से उनको बहुत high level of profit expect नहीं कर रहे, तो वो कोई और मुल्कों में जाके अपने ऑर्गेनाइजेशन के ब्रांचेस खोल लेते हैं या ऑपरेट करना शुरू कर देते हैं, फ्रेंचाइजेस दे देते हैं, ताकि हमें उस पर्टिकुलर कंपनी को उन मुल्कों के साजगार हालात से फ़ायदा हो जाए और उनको वहाँ से हायर लेवल ऑफ प्रॉफिट मिल जाए। तो डाइवर्सिफिकेशन की प्रिंसिपल सिर्फ लोकल कॉन्टेक्स्ट में ही अप्लाई नहीं होती, आप उसको इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। And we have got multiple examples जिससे हमें ये देखने को मिलता है कि organizations do diversify at international level also.